वेरी इंपोर्टेंट कोईशन है देख लीजे छब एकती F G H J K और L में से H G से दो गुना भारी है और J F से देड़ गुना भारी है ठीक है G का वजन J से आधा है F और J दोनों मिलकर A से कम भारी है J और J मिलकर F से दो गुना भारी है तो बनाते हैं बड़ा कन्फ्यूजन वाला कोईशन है दिहान से देखिए थो अलुआ कि ये का वजन क्या मानियेगा 40 या 80 या 20 मान लेटे के का वजन क्या है वाई 4 गजी ठीक है HK से 2 गुना भारी है यानि HK केतना हो जाएगा HK केतना हो जाएगा 40 गुने 2 कीज़ेगा तो 80 हो जाएगा ठीक है एक वो लाइन दे दीजें यहाँ पर JF से 1.5 गुना भारी है JF से 1.5 गुना भारी है और 3 लाइन में कहा था F और J मिलकर F और J दोनों मिलकर A से कम भारी होना चाहिए J F से डिर्गुना भारी है यानि F का माल लेते हैं 20 kg ठीक है तो J का कितना हो जाएगा भाई डिर्गुना 20 गुने 3 बटा 2 या इसे नहीं आता तो 1 होल 1 बटा 2 जब सुल पीजेगा तो 2 का 2 तो 3 तीन बटा 2 हो जाएगा यानि 20 गुने 3 बटा 2 तो कटेगा 10 आएगा यानि 30 हो जाएगा क्या कहता था F और J A से कम भारी है हाँ हो गया कोई दिकत नहीं अब आगे देखिए J और L दोनों मिलकर F से दोगुना भारी है J एक सकेन में क्या कहा रहता है J का वजन J से आधा है यानि J का कितना हो जाएगा 15 हो जाएगा जब J का कितना है 30 है तो J का कितना हो जाएगा 15 हो जाएगा कोई दिकत नहीं है अब यह और देखिते है J और L दोनों मिलकर J प्लस L दोनों मिलकर F से 2 गुना भारी है F का कितना है B से यानि 40 हो जाएगा कोई दिकत नहीं है ठीक है J का 30 है तो L का कितना होगा 10 हो जाएगा बस हो गया और किया अब हम बैठाते हैं न कह रहा है कि किंंडिंग उनम बठा भाई ऑरिकरंप रा कई जेंडिक बड़ा से चोड़ा चाहिए ठीक है乾 तो सबसे बलहें कौन है हम कि उतने उसके बाद ला जीरा नुम लाए अब पूट रहा है कोन सी वस्तु एक सिके ंक में कौन सी वस्तु नीचे से दूसरा होगी नीचे से तो नीचे से दूसरा कौन सा है भाई जी है ना तो जी आपका करेक्ट एंसर है कोई दिकत नहीं प्रेक्टिस कीजिएगा पूछा जाएगा